हम्म, देख रहे हो एडिटर, यूएस वाले एक एक करके कैसे सारे टेररिस्ट का खात्मा कर रहे हैं। मुझे मालूम है, मुझे मालूम है तुम भी यही सोच रहे होगे, एक मिसाइल ऊपर से आए हम भी खत्म हो जाएं, हैं? ऐसा हो सकता है। मैंने ayman-al-zawahiri के ऊपर जैसा मिसाइल आया तो हो सकता है मैं यहां बैठा हूं, मैं खत्म और तुम्हें खरोच तक ना आए। बहुत ही फैसिनेटिंग मिसाइल है ये। लेकिन हमारे ऊपर ऐसा नहीं होगा, हमारे ऊपर किसी और किस्म का मिसाइल गिरेगा एडिटर, उसमें तुम भी नहीं बचोगे। एनीवेज, अभी बात हमारी नहीं हो रही है और हम पर मिसाइल की बात नहीं हो रही है, बात हो रही है सबसे बड़े एंटी टेरर न्यूज के बारे में। यूएस फोर्सेस ने आखिरकार खात्मा कर ही दिया अलकायदा के लीडर का। Osama बिन लादेन का खात्मा तो पहले ही Pakistan में कर दिया था और अब बारी आई ayman-al-zawahiri की। अ, 71 के बने थे, रिसेंटली हैप्पी बर्थडे मनाया था और अब यूएसए ने उनका भी हैप्पी बर्थडे फाइनली टोटली मना दिया है। Osama बिन लादेन को मारने के 11 साल बाद और 9/11 अटैक्स के 21, ऑलमोस्ट 21 साल बाद यह घटना अब घटी है। यूएसए ने बदला ले लिया है। जो काम करना था, जो क्लोजर देना था, जो 3000 लोग मारे गए थे, उसका फुल एंड फाइनल बदला लिया गया है। यूएसए भूलती नहीं है, जो कांड उनके देश में कोई करता है तो 20-21 साल ही सही उनके पीछे पड़ी रहती है। हमारी तरह नहीं है 1993 सीरियल ब्लास्ट का मास्टरमाइंड, 26/11 का ब्लास्ट का मास्टरमाइंड सब Pakistan में आराम से घूम रहे हैं, लेकिन उन्होंने उन्हें छोड़ा नहीं। zawahiri रिसेंट पास्ट में अलकायदा के ग्लोबल लीडर बने थे। ऑब्वियसली Osama बिन लादेन के बाद वही, अ, लीडर बने थे अलकायदा का, और वो अपने गुट को फिर से रीग्रुप करने की कोशिश कर रहे थे। इसीलिए यूएस ने उनके ऊपर 25 मिलियन डॉलर का बाउंटी लगा के रखा था, इनाम था 25 मिलियन डॉलर का। क्या ये इनाम किसी ने क्लेम किया? क्या किसी ने यूएस को बताया था कि वो एग्जैक्टली काबुल में कहां किस घर में है? वो भी, उस पर भी आज बात होगी। लेकिन सबसे पहले यह बात करते हैं कि उनको मारा कैसे गया, क्योंकि जिस तरीके से मारा गया, जिस सटीक तरीके से मारा गया, वो काफी इंटरेस्टिंग था। उनको मारने का हथियार था हेलफायर आर एक्स नाइन मिसाइल। अब मैं इसको बॉम्ब भी नहीं कह सकता हूं क्योंकि है तो कहने के लिए वो एक निंजा बॉम्ब, लेकिन इसमें कोई असला नहीं, उसमें मसाला नहीं है, उसमें कोई बारूद नहीं है, वो फटता नहीं है। दो ऐसे हेलफायर मिसाइल फायर किए गए zawahiri के घर पे। अब इस पर थोड़ी सी सीक्रेसी है कि भैया एग्जैक्टली क्या हुआ था, क्योंकि यूएसए ने ऑफिशियल स्टेटमेंट ये बताया नहीं था कि किस तरीके से मारा गया। लेकिन एक चीज हम आपको बता सकते हैं कि कोई सिविलियन कैजुअलिटीज नहीं हुई थी, घर ज्यों का त्यों है। जनरली अगर ऐसा कोई मिसाइल होता, अगर माने एयर टू सरफेस मिसाइल होता, घर पूरा बराबर हो चुका होता, लेकिन ऐसा नहीं है। तो कौन सा यह हथियार है जिससे बंदा खत्म भी हो जाता है और उसके बगल वाला बंदा शायद जिंदा भी निकल आए, कोई एक्सप्लोजन भी नहीं होता है? ये हेलफायर मिसाइल का ये जो वर्जन है, इसको पहली बार 2017 में इस्तेमाल किया गया था अलकायदा के सीनियर लीडर अबू अल खयार को मारने के लिए। और इसमें भी कोई लॉस ऑफ सिविलियन लाइव्स नहीं हुआ था। तो क्या है ये बॉम्ब, क्या है ये मिसाइल? इस मिसाइल में बेसिकली फिजिक्स का प्रयोग होता है। देखिए, हम लोग कहते हैं don't get into the maths and physics, लेकिन यहां थोड़ा फिजिक्स में जाना होगा। बेसिकली ये प्रोजेक्टाइल की जो स्ट्रेंथ होती है उसका इस्तेमाल करके बड़ी तेजी से ये अपने टारगेट की तरफ आता है और अपने टारगेट को अप्रोच करने से सिर्फ कुछ ही कुछ ही क्षण पहले, कुछ ही सेकंड्स पहले छह रेजर लाइक ब्लेड्स निकल आते हैं मिसाइल के अंदर से और इसी ब्लेड के सामने कोई भी आता है तो सीधा कट जाता है। तो यह मिसाइल ना एक्सप्लोड करता है, ना कोई कोलैटरल डैमेज कॉज करता है। नाइफ लाइक ब्लेड्स प्रिसिशन तरीके से इसको आता है और टारगेट को खत्म कर देता है। आप ये मान के देखिए, गाड़ी में अगर किसी की तरफ फायर किया गया है, पैसेंजर मर जाएगा, लेकिन दूसरे जो को पैसेंजर्स हैं वो बच भी सकते हैं। इसीलिए इस मिसाइल को घिंसू के नाम से भी जाना जाता है, which is of course a Japanese knife. माने इतने सटीक तरीके से वो काटता है विदाउट एनी अदर डैमेज। तो जो यूएस ने यह कंफर्म किया है कि भैया ना zawahiri के कोई फैमिली मेंबर्स को चोट आई और ना ही कोई सिविलियन कैजुअलिटीज हुई है। अब पब्लिकली तो ऑब्वियसली इसके डिटेल्स कभी रिलीज नहीं करेगी सीआईए, लेकिन ये उसका सीक्रेट बॉम्ब माना जाता है। 2017 में पहली बार इस्तेमाल हुआ और अब हमने रिसेंटली इसको देखा और फुटेज में भी आपको साफ दिख रहा है कि वो जो घर है वो बिल्कुल सही है। इस बॉम्ब को बनाया गया था ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन के दौरान, जब ओबामा ने यह बात साफ की थी कि वो नहीं चाहते हैं कि ये जो Drone strike है उससे सिविलियन कैजुअलिटीज हों, क्योंकि एक टाइम ऐसा था कि इन Drone strike से सिविलियन कैजुअलिटीज काफी भारी मात्रा में हो रही थी। जो दूसरी बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है इस हेलफायर मिसाइल के बगैर, माने जो एक्सप्लोड नहीं करती है, वो ये है कि इंफॉर्मेशन कहां मिला अमेरिका को कि अल कायदा का सरगना, द चीफ, वो इस काबुल के घर में छुपा हुआ है। इनके पास ये स्पेसिफिक इंटेलिजेंस थी, महीनों से इसको ट्रैक किया जा रहा था इस इंटेलिजेंस को, और ये नोटिस किया जा रहा था कि zawahiri भाई बालकोनी में आके लगता है थोड़ा धूप वगैरह सेक रहे थे। तो एक पैटर्न उन्होंने एस्टैब्लिश किया, आइडेंटिटी उसको कंफर्म किया। फिर प्रेसिडेंट बाइडेन ने जब फाइनल ग्रीन लाइट दिया तब ये M Q nine Predator drone जो कि जनरल एटॉमिक्स बनाता है अमेरिका का, उससे ये फायर हुआ ये मिसाइल। सवाल अब ऑब्वियसली ये है, तालिबान अब ये ढूंढने की कोशिश करेगा कि ये लोकेशन लीक हुई कहां से, ये इंटेलिजेंस अमेरिका के पास पहुंची कहां से। तो इस पर भी एक बड़ा वाद विवाद, एक बड़ा डिबेट चल रहा है तालिबान के बीच में। लेकिन zawahiri के मारे जाने का इंपॉर्टेंस क्या है और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट किल क्यों माना जा रहा है? क्योंकि इससे आप कह सकते हो विद अ सर्टेन डिग्री कि भैया अल कायदा का हैप्पी बर्थडे अब हम कह सकते हैं। zawahiri वैसे तो बने थे एक doctor, middle class family, intellectuals और फिजिशियंस थे इनकी फैमिली में, मिडिल क्लास फैमिली थी, वेल नोन फैमिली थी। ये बाय द वे ग्रैंडसन थे of the grand Imam of Al Azhar. Al Azhar को माना जाता है as the epicentre of Sunni Islamic study in the Middle East और एक सिग्निफिकेंट मॉस्क है जहां तक इस्लामिक कल्चर की बात है। एक कायरो में एक स्ट्रीट भी है जो उनके ग्रैंडफादर के नाम पर ही है। तो इतनी प्रोमिनेंट एक फैमिली, वेल रिस्पेक्टेड फैमिली से वो आते हैं, लेकिन इन्होंने अपनी प्रोमिनेंस किसी और डायरेक्शन में कर दी। इनका नाम आया सामने जब अनवर सदात इजिप्ट के जो प्रेसिडेंट थे उनका असैसिनेशन हुआ। क्यों? क्योंकि ये भाई साहब एक, एक कू में इन्वॉल्व थे जो इजिप्ट को एक फंडामेंटलिस्ट इस्लामिक स्टेट बनाना चाहती थी। तीन साल इन्होंने प्रिजन में निकाले, पर पता नहीं क्यों उसके बाद ये छूट लिए और भागे सीधे Pakistan, जहां वो अपनी मेडिकल स्किल्स से सोवियत ऑक्यूपेशन ऑफ Afghanistan के खिलाफ उन्होंने अपना मदद करना शुरू किया। जो सैनिक घायल हुए थे उन्हें ट्रीट करना शुरू किया और इसी ट्रीटमेंट के दौरान वो मिले Osama बिन लादेन से और उनको मिल गया अपना life partner, I mean at least in crime, at least in terror. और ये दोनों फिर मिलके इन्होंने आतंक का जो दौर शुरू किया 1990s से, चाहे वो सूडान में टेररिज्म हो, इजिप्शियन एम्बेसीज को टारगेट करना हो और फाइनली अलकायदा बनाना हो। लेकिन जो पीक था इसके टेरर करियर के बारे में, तो वो पीक तो तभी आया जब सितंबर 11 2001 में 3000 के करीबन अमेरिकन्स को जब इन्होंने मारा, जब ट्विन टावर को अटैक किया, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर और ऑफ कोर्स पेंटागन और व्हाइट हाउस के तरफ भी जो अटैक करने की कोशिश हुई थी। इसके बाद ये और बिन लादेन भागे Afghanistan की तरफ। इनके पीछे पीछे फिर यूएस फोर्सेस आई और ये कैट एंड माउस गेम फिर चलता रहा। और इन्होंने अपना टेरर उसके बाद छोड़ा नहीं। 2003 में zawahiri इन्वॉल्व थे भाई सुसाइड बॉम्बिंग्स रियाद में, सऊदी अरेबिया में, जिसमें 23 लोग मारे गए थे इंक्लूडिंग अमेरिकन्स। तो 9/11 के बाद इनका टेरर का जो ग्रुप था वो तब भी कंटिन्यू करता रहा और ये मीडिया का बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते थे, रिकॉर्डेड मैसेजेस भेजते थे, यूएस को टॉन्ट करते थे और बोलते थे आओ मुझे पकड़ के दिखा दो, मैं तुम लोग को कभी नहीं छोड़ूंगा। यूएसए ने भी रिटेलिएशन किया, इनकी वाइफ इनकी डॉटर भी मारे गए एक और Drone strike में, लेकिन ये बच निकले। बार बार पहले भी ये बंदा बच निकला था। ये स्टेटमेंट्स जारी करता रहता था इराक वॉर पे, लंदन बॉम्बिंग पे और रिसेंटली, और उसके बारे में हम अभी बात करेंगे, हिजाब कंट्रोवर्सी India में जब हुई तब भी इसका स्टेटमेंट आया था। हमेशा यह देखना कि कहां मैं लोगों को भड़का सकूं, हमेशा यह देखना कि कहां मैं लोगों को टेरर के अंदर और ढकेल सकूं, यह काम था इस टेररिस्ट का, जो मीडिया और प्रोपेगेंडा का रोल भी बहुत खूब समझता था। लेकिन इससे पहले यह भी तो पूछ ले कि तालिबान क्या कर रहा था, अतिथि देवो भव कर रहा था क्या? उसको मालूम था क्या दुनिया का मोस्ट वांटेड टेररिस्ट और अलकायदा का चीफ भी उनके शहर काबुल में ही रह रहा था? अब यह सवाल पूछना वैसा ही होता है जैसा कि क्या Pakistan को मालूम था कि बिन लादेन उन्हीं के बीच में था? क्या Pakistan आर्मी को मालूम था कि बिन लादेन Pakistan में था या नहीं था? जो घर जिस पर अभी अटैक हुआ है इस हेलफायर मिसाइल से, जहां al-Zawahiri रह रहा था, वो घर Is owned by a top aide, माने एक तालिबान सीनियर लीडर का है, सिराजुद्दीन हकानी का है, जो यूएस इंटेलिजेंस ऑफिशियल्स कह रहे हैं कि ये घर अपने आप में तालिबान से लिंक्ड है। As a matter of fact Taliban के बीच में भी डिबेट हो जो हुआ है पिछले कुछ घंटों में कि zawahiri के मरने के बाद क्या स्टेट फ्यूनरल दिया जाना चाहिए या ये ये बात छुपानी चाहिए कि इतना बड़ा टेररिस्ट, इतना बड़ा अलकायदा का लीडर हमारे बीच ही रह रहा था, शायद हमारे हमारे प्रोटेक्शन में रह रहा था। और कहीं ना कहीं तो कोताही हुई है, कहीं ना कहीं तो ओवर कॉन्फिडेंस हुआ कि भैया लोगों ने सोचा यूएसए तो अब चले गया है, दुम दबा के Afghanistan से भागा है तो अब हम यहां चौड़ से रहेंगे। लेकिन वो भूल गए थे कि जो प्रेडेटर ड्रोन्स हैं और यूएसए की सीआईए है वो Afghanistan से गई नहीं, वो तब भी कड़ी नजर रख रही थी और अमेरिका ने अपना बदला ले भी लिया। जाहिर सी बात है कि अब सवाल यह उठता है कि भाई zawahiri के बाद अब कौन आएगा अलकायदा को लीड करने के लिए। जो इंटेलिजेंस एक्सपर्ट्स हैं वो कह रहे हैं कि zawahiri की किलिंग के बाद एक सक्सेशन क्राइसिस है, क्योंकि उतना ओहदे वाला ऊंचा रिस्पेक्टेड लीडर है नहीं, जबकि zawahiri अपने टाइम पर ही एक नंबर टू माना जाता था, बहुत करीबी माना जाता था Osama बिन लादेन से। तो अब ये जो क्राइसिस है, इस क्राइसिस से एक नाम उभर के जो आ रहा है वो नाम है सैफ अल अदेल। अब ये नेक्स्ट इन लाइन इनको माना जाता है, इजिप्शियन एक्स आर्मी ऑफिसर रह चुके हैं, founding member of the al Qaeda रह चुके हैं। बिन लादेन और zawahiri के साथ इन्होंने इजिप्शियन इस्लामिक जिहाद जिसे ईआईजे कहा जाता है, इन्होंने उस पर भाग लिया था। रशियन फोर्सेस के खिलाफ भी लड़े थे Afghanistan में नाइनटीन एटीज़ में। तो ये Osama बिन लादेन के भी काफी करीबी थे, उनके हेड ऑफ सिक्योरिटी भी थे एक पॉइंट ऑफ टाइम पे, एफबीआई के मोस्ट वांटेड लिस्ट में भी हैं, टेन मिलियन डॉलर बाउंटी इनके सर पर भी है। तो सारे वो क्वालिफिकेशन तो हैं जो अलकायदा को लीड करने के लिए चाहिए। एक ही प्रॉब्लम है कि अलकायदा के अंदर ही इनकी जो लीडरशिप है, इनकी जो अथॉरिटी है वो क्वेश्चनेबल है। इसीलिए सिक्योरिटी एनालिस्ट होप कर रहे हैं कि अलकायदा वो चीज, वो टेरर फोर्स शायद फिर से ना बन पाए। अब आते हैं असली बात पर। यह सब तो हुआ दुनिया की बात, देश की बात कर लेते हैं कि इससे हमें क्या सीख मिलती है और इससे हमारे लिए क्या चेतावनी है। सबसे पहले चेतावनी तो यही थी कि al-Zawahiri जब अप्रैल में इस साल रिसर्फेस किया, बहुत दिनों बाद एक और वीडियो मैसेज रिलीज किया, तब इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसीज काफी थोड़ा सा वरीड हो गई। क्यों? क्योंकि वीडियो में zawahiri हिजाब कंट्रोवर्सी के बारे में बात करते हुए देखे और मुसलमानों को, इंडियन सबकॉन्टिनेंट में मुसलमानों को बोला कि उन्हें अपने असॉल्ट और अपने धर्म के असॉल्ट के ऊपर उन्हें फाइट बैक करना चाहिए, इंटेलेक्चुअली फाइट बैक करना चाहिए, मीडिया का इस्तेमाल करना चाहिए और दूसरे हथियार जो कि बैटलफील्ड में इस्तेमाल किए जाते हैं। तो एक कोडेड मैसेज साफ-साफ लोगों को उकसाने के लिए वो दे रहे थे। एक इशू तो है ही है, एक हॉट बटन इशू है, एक कंट्रोवर्सी जो बनी थी हिजाब के ऊपर, उसको खुरेदने की कोशिश हो रही थी। दूसरा चिंता का विषय यह है कि इंडियन स्ट्रेटेजिक एस्टैब्लिशमेंट जो है ये देख रही है कि क्या अलकायदा India में रिक्रूटमेंट करने की कोशिश कर रही है। याद रखिए zawahiri ने कश्मीर के बारे में पहले बोला था, लेकिन इस बार वो स्पेसिफिक हिजाब का एक इशू वो मेंशन कर रहे थे। क्यों?
क्योंकि कहीं ना कहीं जो ग्लोबल टेरर एस्टैब्लिशमेंट है उसमें एक फ्रस्ट्रेशन है, और फ्रस्ट्रेशन यह है कि वो यहाँ इंडियन मुस्लिम्स को उकसा नहीं पाए हैं, क्योंकि इंडियन मुस्लिम्स कभी इंथुजियास्टिकली इस सब ग्लोबल जिहादिस्ट प्रोजेक्ट और प्रोपेगेंडा में कभी उन्होंने पार्ट नहीं लिया। क्या इसको बदलने की कोशिश की जा रही थी इस बार zawahiri द्वारा? और India को इसलिए भी केयरफुल रहना पड़ेगा क्योंकि इससे एक चीज साफ हो जाती है कि एक तरफ तालिबान India से बात करना भी चाहता है, क्योंकि India को तो पहले हमने पहले पूरा एकदम शिफ्ट आउट हो गया था आफ्टर यूएसए लेफ्ट, तो India फिर से तालिबान से बात करने की कोशिश कर रही है, हम फिर से अपने दरवाजे खोलने की कोशिश कर रहे हैं काबुल में, लेकिन ऑन the other hand हम देख रहे हैं कि कैसे तालिबान बिल्कुल जैसे Pakistan टेररिस्ट को शरण दे रहा है, वैसे ही Afghanistan इतने बड़े एक टेररिस्ट को शरण दे रहा था। तो ये हमें देखना होगा कि Afghanistan के साथ हम अगर हाथ मिलाएँ, अगर हम ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस दे, अगर हम वहाँ लोगों को खाना दे, तो उस एड का गलत उपयोग ना हो, टेरर एक्टिविटीज और टेरर सिंपैथी के लिए कम से कम ना हो, नहीं तो हम एक सांप को फिर से दूध पिला रहे होंगे। एंड जिस वजह से मैंने आज ये एपिसोड बनाया, मैं उसके बारे में जरूर बात करना चाहूँगा। उरी के बाद सरकार ने हमारे आर्मी को एक फ्री हैंड दिया था कि जाओ Pakistan में सर्जिकल स्ट्राइक कर लो, और मैं सच्ची मानता हूँ कि ये एक मास्टर स्ट्रोक था मोदी एडमिनिस्ट्रेशन के दौरान। ऑफ कोर्स आर्मी ने इसको प्लान किया, इसको एग्जीक्यूट किया, लेकिन ग्रीन सिग्नल तो सरकार के तरफ से आया था। और हमने दिखा दिया इंटरनेशनल कम्युनिटी को और Pakistan को कि जहाँ तक आई टेरर की बात, एक रेड लाइन हमने खींच दी थी कि अगर आप उरी पे हमला करोगे, अगर आप पठानकोट में हमला करोगे, अगर आप ऐसे क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म कर दोगे, तो हम भी आपके क्रॉस बॉर्डर टेररिस्ट हाइडआउट्स को स्ट्राइक कर सकते हैं, आपके ट्रेनिंग कैंप को स्ट्राइक कर सकते हैं। सवाल यह उठता है कि कब हम दाऊद इब्राहिम पर स्ट्राइक करेंगे, जो, जो बंदा रिस्पॉन्सिबल है 1993 सीरियल ब्लास्ट के लिए, जो आराम से घूमता रहता है, कभी हम सुनते हैं कराची में घूम रहा है, कभी हम सोच, सुन रहे हैं दुबई में घूम रहा है। कब हम अटैक करेंगे जाकिरुल रहमान लखवी पर, 26/11 का जो मास्टरमाइंड है, जो अभी भी शान से Pakistan में घूम रहा है। इस पर हमने एक्चुअली एक एपिसोड में बनाया था the mossad वे, कैसे हमें ये जो वॉल्यूम है ना, हम इसको रिक्रूट करेंगे, हम अग्निपथ करेंगे, हम लाखों अरबों का की सेना उठा देंगे। उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम कैसे लोगों पर सर्जिकल स्ट्राइक कर सके। देखिए, ओपन वॉर आजकल उतना ऑप्शन नहीं है, लेकिन सिलेक्टिव किलिंग्स तो ऑप्शन है, जो कि mossad जैसे ऑर्गेनाइजेशंस हमें काफी सिखाते हैं। वो वाला काम हम कब करेंगे? Operation finale, by the way, आप लोग पूछते रहते हैं फेवरेट एपिसोड, फेवरेट मूवी कौन सा है, देख लीजिएगा कभी नेटफ्लिक्स में ऑपरेशन फिनाले। एडोल्फ आइशमन, कौन थे एडोल्फ आइशमन? नाजी ऑफिसर थे जो ट्रांसपोर्टेशन और लॉजिस्टिक्स देखते थे जब इनोसेंट जूस को मारा जाता था कंसंट्रेशन कैंप्स में। उसको कैसे mossad ने अर्जेंटीना में कैप्चर किया, जिंदा इजराइल लाए और दुनिया के सामने फिर एक पूरा ट्रायल हुआ और दिखाया गया कि उसने क्या-क्या किया है। India को ऐसे अब सोचने की जरूरत है। एक तरफ हमें ऐसे ड्रोन्स चाहिए, हाँ हम जनरल एटॉमिक्स के साथ बात कर रहे हैं प्रेडेटर ड्रोन्स के लिए, लेकिन क्यों हम अपना ड्रोन नहीं बना सकते हैं? जब हम चाँद तक पहुँच सकते हैं चंद्रयान से, तो अपने ड्रोन्स भी बना सकते हैं। तो एक तरफ हमें ऐसी ड्रोन टेक्नोलॉजी चाहिए, दूसरी तरफ हमें ऐसा एक संगठन चाहिए, इतनी एडवांस्ड ट्रेनिंग चाहिए कि हम ऑपोजिशन कैंप में घुस के लोगों को ऐसे टेक आउट कर पाए।
ये चीज कम से कम हमें लाइक इट और हेट इट, लेकिन अमेरिका ने जो किया है एक सबक हमें जरूर सिखाया है, चाहे लगे 15 साल या 20 साल, चाहे एडमिनिस्ट्रेशन हो ट्रंप की या ओबामा की या बाइडेन की, कुछ चीजें बियॉन्ड पॉलिटिक्स होती हैं। ये अमेरिका ने हमें दिखा दिया है कि अपने देशवासियों को मारना एक रेड लाइन होता है और हम बदला लेंगे चाहे जो भी हो जाए, चाहे 20-21 साल ही लगना चाहे।
नेता टाइप आधा काम मत करो। सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।